स्वागत है दोस्तों आपका Exam Guru यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे Argentina के बारे में। Argentina ki rajdhani kya hai, इसका area कितना, population कितनी है, इसकी GDP कितनी है। इसकी राजधानी की बात करूँ तो राजधानी कैपिटल है इसकी ब्यूनस एयर्स, और इसका जो area है वो है दोस्तों 27 लाख स्क्वायर किलोमीटर का। ठीक है, आप मान सकते हैं कि जो इंडिया का area है वो है 32 लाख स्क्वायर किलोमीटर, तो उससे लगभग 5 लाख किलोमीटर स्क्वायर जो है इसका area कम है। ठीक है, फिर भी एक बहुत बड़ा देश बन जाता है। और इसकी जो population है वो काफ़ी कम है, सिर्फ सैंतालीस मिलियन लोग यहाँ पर रहते हैं, यानी कि चार करोड़ सत्तर लाख लोग जो है यहाँ पर रहते हैं। इनकी जो GDP है वो है पाँच सौ अड़सठ बिलियन की Nominal GDP. ठीक है, और जो पावर परचेजिंग प्रायोरिटी है उसके हिसाब से इनकी जो GDP है वो है 1.1 ट्रिलियन की। इंडिया की है ये 13 ट्रिलियन और ये है 3.7 ट्रिलियन। ठीक है, उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन इनकी population काफ़ी कम है, इस वजह से जो इनकी GDP per capita है दोस्तों नॉमिनल में वो है बारह हज़ार यूएस डॉलर हर साल एक आदमी कमाता है। और जो पावर परचेजिंग प्रायोरिटी है उसके हिसाब से तेईस हज़ार छः सौ दस यूएस डॉलर। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, अगर करेंसी में एक्सचेंज करेंगे तो इनकी वैल्यू ये आएगी, लेकिन वहाँ पर अगर सामान खरीदेंगे, बाकी चीज़ें देखेंगे, जो इनकी एक मजबूती होती है करेंसी की, उसकी वजह से जो खर्च करेंगे तो उसमें जो वैल्यू आएगी ये आएगी। आप ऐसे समझिए, कोई आदमी है, अगर वो यूएस में बैठा है और वहाँ पर कॉफ़ी पीता है तो वो उसको मिलती है मान लेते हैं दो डॉलर की, लगभग डेढ़ सौ रुपये की। इंडिया में पीता है पचास रुपये की। तो आप समझ सकते हैं कि इंडिया के अंदर क्या है, वो जो चीज़ है वो वन बाई थ्री है। ठीक है, यूएस में तीन गुना महंगी है, इंडिया में तीन गुना सस्ती है। तो इस वजह से जो नॉमिनल और पावर परचेजिंग रेट है इसमें अंतर आता है। ठीक है, जो इसकी दोस्तों राजधानी है Argentina की, ये पूर्वी तट पर स्थित है और Argentina का सबसे बड़ा आबादी वाला शहर है। ठीक है, सबसे बड़ी आबादी जो है Argentina में इसके राजधानी में है। और जो दक्षिण अमेरिका है, साउथ अमेरिका है, उसका दूसरा सबसे बड़ा आबादी वाला शहर है। और जो ये देश भी है दोस्तों, दूसरा सबसे बड़ा देश है दक्षिण अमेरिका में, ब्राज़ील को छोड़कर। ठीक है, ब्राज़ील सबसे बड़ा है। और इसी वजह से क्या है कि ये जो राजधानी है ये प्रमुख आर्थिक और सांस्कृतिक केंद्र भी है। ठीक है, कई विश्वविद्यालय व्यवसाय यहाँ से चलते हैं। जो Argentina की जनसंख्या वो धीरे धीरे बढ़ रही है, लेकिन इस देश में कई समस्याएं हैं, जैसे मुद्रास्फीति, महंगाई बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, सौ प्रतिशत से भी ज़्यादा जो है महंगाई यहाँ पर बढ़ चुकी है पिछले कुछ टाइम में। ठीक है, इसके अलावा क्या होता है, जब महंगाई आती है तो गरीबी भी आएगी। ठीक है, असमानता जैसी समस्याएं भी आएंगी, तो इन सब का सामना जो है Argentina आज के समय में कर रहा है। लेकिन इसकी जो संस्कृति है, इतिहास, वो काफ़ी ज़्यादा समृद्ध है और इस क्षेत्र का प्रमुख खिलाड़ी भी है। कई कारण हैं जिससे Argentina की जो अर्थव्यवस्था है उसमें गिरावट आई है, जैसे वित्तीय जो संकट यहाँ पर आया है, वस्तुओं का जो पतन है, सरकार का जो आर्थिक कुप्रबंधन है, अच्छे से जो है चीज़ें नहीं की गई सरकार के द्वारा। हालांकि Argentina का जो भविष्य है वो आशावादी है, क्योंकि कई कारण हैं, जैसे यहाँ का जो युवा वर्ग है, एक तो वो शिक्षित है, ठीक है, और एक उसकी एज थोड़ी सी कम है, मतलब कंपेयरली इतना ज़्यादा एज वाला नहीं है, ठीक है, पर शिक्षित होने के साथ साथ युवा भी है। तो इससे हम ये कह सकते हैं कि भविष्य में जो है कुछ अच्छी चीज़ें होंगी Argentina के लिए। इसके अलावा जो प्राकृतिक संसाधन है, देश काफ़ी बड़ा है, आबादी काफ़ी कम है, तो जो प्राकृतिक संसाधन यहाँ पर है उससे भी ये समृद्ध है, ठीक है, वो भी इसको जो है फ़ायदा पहुँचाएगा आगे आने वाले टाइम में। और अगर सही नीतियाँ अपनाई जाती हैं तो Argentina एक समृद्ध देश बन जाएगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों Argentina के बारे में सब कुछ। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.